Hello everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे prokaryotic and eukaryotic cells के बारे में। सबसे पहले देखिए कि सेल्स क्या होता है, उसकी एक क्लियर पिक्चर आपके दिमाग में रहना जरूरी है। देखिए कि सेल्स क्या है, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स आप देख रहे हो, चाहे वो यूनिसेलुलर, अ, मतलब कि अमीबा हो या तो मल्टी सेलुलर ह्यूमन हो, है ना, वो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स आप देख रहे हो, सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी जो होता है वो सेल से बना हुआ है। कैसे आप उसको कंपेयर करोगे, जैसे भी कोई एक, अ, घर होता है, चाहे वो वन बी एच का, का छोटा सा घर हो या बड़ा सा बिल्डिंग हो, है ना, कैसे बना होते हैं, ब्रिक्स में, यानी कि ईंट में बना होते हैं, है ना। जैसे सारे ईंट इकट्ठा होके हम सीमेंट और बालू लगा के दीवार बनाते हैं, तो इसी प्रकार की जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स आप देख रहे हो उनकी बॉडी सेल से बना हुआ है। ठीक है, क्लियर हो गया, ये होता है सेल्स। उसके बाद देखेंगे ये जो सेल्स होता है ये दो टाइप्स की होता है। कैसे उनको डिवाइड किया गया है, उनकी न्यूक्लियस प्रेजेंट है या नहीं है, उसके अकॉर्डिंग उनको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक होता है prokaryotic cells एंड दूसरा होता है eukaryotic cells. देखिए prokaryotic cells जो होता है बेसिकली उनके अंदर डीएनए तो उनका होता है, लेकिन उनके डीएनए को कवर करने के लिए ऐसा कोई मेम्ब्रेन प्रेजेंट नहीं होता है, है ना। मतलब कि मेम्ब्रेन, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ऐसा प्रेजेंट नहीं होता है, हम उसको prokaryotic cells कहेंगे। एंड eukaryotic cells के बीच में क्या होगा, आपको न्यूक्लियर मेम्ब्रेन देखने को मिलेगा। जो भी जेनेटिक मटेरियल है that was surrounded by the nuclear membrane. ठीक है, सो प्रोकैरियोट्स का मतलब क्या, देखिए उनकी जो लिटरल मीनिंग होता है, प्रो का मतलब है कि प्रिमिटिव एंड कैरियन का मतलब होता है कि न्यूक्लियस, पुराने टाइप की न्यूक्लियस है, यानी कि सेल तो है और जेनेटिक मटेरियल भी है, लेकिन उनकी चारों तरफ उसको कवर करके कोई भी बाउंड्री नहीं है, है ना। तो इसके हम कहते हैं कि prokaryotic cells. ठीक है, prokaryotic cells जो होता है ये फर्स्ट इवॉल्व लिविंग ऑर्गेनिजम्स होता है, मतलब कि जब धरती के ऊपर लाइफ की शुरुआत हुई थी, फर्स्ट लाइफ फॉर्म जो था वो प्रोकैरियोट्स था। वो करीबन 35 मिलियन ईयर्स एगो हो गया prokaryotic cell बनते हुए, है ना। ऑल द prokaryotic cell जो होते हैं वो यूनिसेलुलर होता है, यानी कि एक ही सेल से उनकी बॉडी बना हुआ है। और prokaryotic cells की बेस्ट एग्जाम्पल होता है बैक्टीरिया। ठीक है, अच्छा, तो उसके बाद हम देखेंगे eukaryotic cells के बारे में। eukaryotic का मतलब है कि जिसके पास आपको ट्रू न्यूक्लियस दिखने को मिलेगा। यू का मतलब है कि ट्रू न्यूक्लियस, मतलब है कि प्रॉपर न्यूक्लियस आपको दिखने को मिलेगा एंड सारे मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेल्स जो होते हैं वो भी आपको वहीं पे देखने को मिल जाएगा। देखिए ये स्ट्रक्चर के अंदर देखिए, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया है, ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया है, ये वैक्यूल है, है ना।
गोल्गी बॉडीज है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ये सारे सेल ऑर्गेनेल आपको मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेल देखने को मिलेगा। याद रखिए prokaryotic में सिर्फ एक ही मेम्ब्रेन देखने को मिलता है, that is the plasma membrane. Plasma membrane के अलावा आपको कोई भी सेल मेम्ब्रेन देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। अच्छा, तो बात करेंगे, अ, prokaryotic and eukaryotic cells की कुछ एग्जाम्पल के बारे में। याद रखिए जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशंस है ना, यानी कि पूरा का पूरा जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स है हम उसको कितना, अ, यानी कि <clears throat> पांच, अ, किंगडम में उनको हमने डिवाइड किए हैं। यानी कि एक होता है मोनेरा, है ना, मोनेरा, प्रोटिस्टा, आपकी फंजाई, देन प्लांटी और देन एनिमालिया, है ना। अच्छा, सिर्फ Monera kingdom is belongs to the prokaryote, है ना, मोनेरा किंगडम प्रोकैरियोट को बिलोंग करता है, बाकी जितने रह गए यानी कि प्रोटिस्टा, फंजी, प्लांटी, एनिमालिया, ये सारे होते हैं यूकैरियोट्स, ठीक है। तो प्रोकैरियोट एंड eukaryotic cells, जैसे कि याद रखिए bacteria and blue green algae, याद रखिए ब्लू ग्रीन आल्गी BGA, ये है तो आप आल्गी बोल रहे हो यानी कि आपको लगेगा कि प्लांट जैसे है, नहीं, उनके पास क्लोरोफिल पिगमेंट है लेकिन न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है, इसलिए हम उसको मोनेरा के अंदर यानी कि prokaryotic के अंदर डाल रही हैं। ब्लू ग्रीन आल्गी का दूसरा नाम होता है सियानोबैक्टीरिया। सो उसके अलावा जितना प्लांट, एनिमल, फंजाई, प्रोटोजोआ हो गया, ये सारे आपकी prokaryotic के अंदर आ जाएंगे। जैसे ह्यूमन बीइंग हो गया, lion, tiger, dog, cat, bird, और जितने पेड़ पौधा आप देख रहे हो है ना, रोज प्लांट्स हो गया, नीम ट्री, मशरूम एसेट्रा, ऑल आर यूकैरियोट्स। तो एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम आइडिया आपको आ रहा होगा कि यूकैरियोट्स क्या होता है। इस टॉपिक के अंदर हम prokaryotic cells के बारे में डिटेल्स देखेंगे and what is the difference between prokaryote and eukaryotic cells के बारे में भी देखेंगे। तो आइए देखेंगे prokaryotic cells के स्ट्रक्चर। एक प्रोकैरियोट सेल्स जो होता है, पहले, पहले बता, बताया कि आपको ये सिंगल सेलुलर यानी कि यूनिसेलुलर होता है, एकदम सिंपल सा होता है, है ना। आपको क्या देखने को मिलेगा, एक सेल एनवेलप देखने को मिलेगा। नंबर वन में सेल एनवेलप है, यानी जिसको बाहर चारों तरफ उसको कवर करके रखा है, सेल एनवेलप है। और उनकी जो जेनेटिक मटेरियल है न्यूक्लियॉइड, है ना, डीएनए या न्यूक्लियॉइड कहते हैं, विदाउट मेम्ब्रेन, कोई भी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है, ऐसे नेकेड प्रेजेंट होता है। वो साइटोप्लाज्म के कांटेक्ट में हर वक्त, मतलब कि वो फ्रीली घूमता फिरता है, है ना। और एक होता है प्लाज्मिड, ये भी उसके बारे में डिस्कस करेंगे। एक ही सेल ऑर्गेनेल है राइबोसोम, और याद रखिए राइबोसोम का कोई भी मेम्ब्रेन नहीं होता है। उसके अलावा उनकी सेल की चारों तरफ आपको सीलिया देखने को मिलेगा। है तो ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, हमारे जैसे तो पेड़ नहीं है ना, घूमना फिरना करेगा, तो इसलिए फ्लैजेला जो होता है उनकी लोकोमोशंस में हेल्प करेगा। देखिए एक लंबी सा स्ट्रक्चर जो अब दिखाई दे रहा है ये है फ्लैजेला, और छोटा सा हेयर जैसे स्ट्रक्चर ये होता है, ये सीलिया होता है। और कुछ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के अंदर आपको पिल्ली अच्छे से दिखने को मिलेगा। सारे के चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है।
अच्छा, सबसे पहले बात करेंगे उनकी सेल एनवेलप के बारे में। उनकी जो सेल एनवेलप होता है it is made up of three layer. मान लीजिए ये बैक्टीरिया सेल्स हो गया, ये सबसे अंदर वाला लेयर होता है, ये होता है उनका प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन उनको जो कवर करके रखेगा हम उसको बोलते हैं सेल वॉल, है ना। प्लाज्मा मेम्ब्रेन की जस्ट आउट साइड में जो रहेगा ये होता है सेल वॉल। और सेल वॉल के बाहर जो रहेगा मतलब कि ये वाला लेयर, ये होता है उनके आउटर ग्लाइकोकैलिक्स लेयर। तो ये तीनों लेयर मिलने के बाद, है ना, ग्लाइकोकैलिक्स लेयर, ये तीनों लेयर मिल, मिलके बनाते हैं सेल एनवेलप, है ना। अच्छा, सेल एनवेलप की जब बात करेंगे ग्लाइकोकैलिक्स लेयर के बारे में पहले, तो ये आउटर मोस्ट लेयर हो गया, तो जो कि म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स में, म्यूकस एंड पॉलीसैकेराइड्स, सैकेराइड्स का मतलब कि जैसे कार्बोहाइड्रेट हो गया, है ना, तो वो म्यूकस जैसे लाल जैसे पदार्थ से बना हुआ है, म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स होता है। ये give protection and also help in adhesions. तो म्यूकस है, चिपचिपा है, तो कोई भी चीजें के साथ जब होस्ट बॉडी के साथ वो चिपक के रहने के लिए हेल्प करेगा, ठीक है। अच्छा, तो उसके बाद हम बात करेंगे सेल वॉल के बारे में, है ना। सेल वॉल क्या होता है, ये बेसिकली उन, अ, जो बैक्टीरिया सेल्स होता है उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा, यानी कि वाटर जो है excess water cell wall cross करके सेल के अंदर एंट्री नहीं हो सकता है। तो इसलिए हम बोलते हैं कि it gives support to prevent bursting और कोलैप्सिंग। मान लीजिए ज़्यादा वाटर एंट्री हो जाएगा तो prokaryotic cells जो है क्या है, ब्रोक मतलब कि ब्रस्ट कर जाने की चांसेस रहेगा, तो इसलिए ये ब्रश नहीं करने देता है। और, और तो और ये आप अच्छे से याद रखिए, जो सेल वॉल होता है that is made up of peptidoglycan, जैसे कि म्यूरिन है ना, पेप्टिडोग्लाइकन से ये बना हुआ है। याद रखिए किस तरीके से उनकी अरेंजमेंट होता है। एक होता है नाम नाग, आपको एंट्रेंस के टाइम पे कभी-कभी पूछा जाता है, एक होता है नाम, एक होता है नाग, है ना। नाम की फुल फॉर्म होता है एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड्स, है ना, म्यूरामिक एसिड्स। और नाग की मतलब होता है एन एसिटाइल ग्लूटामिक एसिड्स, है ना। अच्छा, सो यहाँ पर क्या है, जो नाम नाग होता है ये ऑल्टरनेटिवली ऐसे अरेंज होके रहेंगे, पहले नाम रहेगा फिर नाग, नाम नाग, है ना, यानी कि ये दो लेयर में पाया जाता है, नाम नाग करके, है ना, दो लेयर में, पहला एक लेयर रह गया, फिर मान लीजिए यहाँ पर नाग है, फिर नाम है, है ना। अच्छा, फिर यहाँ पर नाम है, नाग है, ठीक है। अच्छा, ऐसे तो ये इस ये जो नाम देख रहे हो ये इस नाम के साथ ये क्रॉस लिंकिंग बनाएगा, ये नाम है ना, ये नाग के साथ बनाएगा, तो ये इस तरीके से क्रॉस लिंक बनाएगा। ये जो क्रॉस लिंक होता है that is made up of the sulphate, है ना, सल्फर से ये बना हुआ है क्रॉस लिंक। एक एंटीबायोटिक्स होता है जिसके नाम है पेनिसिलिन। मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि कभी भी आपने पेनिसिलिन, है ना, Exam में कभी कभी पूछा जाता है। एंटीबायोटिक्स पेनिसिलिन क्या करेगा, that will break the cross linking, जो क्रॉस लिंकिंग प्रेजेंट होता है उसको ये क्या करेगा, तोड़ देगा, है ना, तोड़ देता है। ताकि क्या होगा, तो वाटर एंट्री कर जाएगा पैथोजन, मतलब कि बैक्टीरिया की बॉडी के अंदर वाटर एंट्री हो जाएगा, बैक्टीरिया बिल्कुल ब्रस्ट। पेनिसिलिन जो होता है ये एक एंटीबायोटिक के तौर पे सेकेंड वर्ल्ड वार के टाइम पे यूज हुआ था। तो पेनिसिलिन कैसे फंक्शन कर रहा है, it will break the cross linking of the cell wall, तो इसलिए सेल वॉल ब्रेक हो जाएगा, वाटर एंट्री होगा, तो बैक्टीरियल सेल ब्रस्ट हो जाता है। तो इसलिए हम जब भी देखेंगे एक बैक्टीरिया होता है जिसका नाम है माइकोप्लाज्मा, है ना, माइकोप्लाज्मा, उसको हम पीपीएलओ कहते हैं, प्लूरोनिमोनोकोकल लाइक ऑर्गेनिजम्स, पीपीएलओ होता है, जिसकी सेल वॉल नहीं है, है तो ये बैक्टीरिया लेकिन उनका सेल वॉल नहीं है। यदि सेल वॉल नहीं है, क्या पेनिसिलिन उनके ऊपर एक्शन दिखाएगा? बिल्कुल नहीं दिखाएगा। क्यों? क्योंकि पेनिसिलिन का जो मोड ऑफ एक्शन जिसके ऊपर रहता है वो होता है सेल वॉल, और वैसे ही माइकोप्लाज्मा के अंदर आपका तो सेल वॉल ही नहीं है, तो कैसे फंक्शंस करेगा, है ना। So mycoplasma did not get affected by the antibiotics penicillin, ठीक है। की बात करेंगे, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होता है ये eukaryotic जैसे ही होता है, फॉस्फोलिपिड बाइलेयर यानी कि उनका ऐसे एक लिपिड का हेड रहेगा, ऐसे टेल रहेगा, हेड एंड टेल, और ये दो लेयर में इस तरीके से अरेंज होकर रहता है, है ना, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। और प्रोटीन जिसको इसको ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन ऐसे क्रॉस करते हुए एक्स्ट्रा सेलुलर प्रोटीन भी रहेगा, एक्सट्रिंसिक प्रोटीन, इंट्रिंसिक प्रोटीन आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। Membrane is similar structure to that of the eukaryotes, है ना। अच्छा, उनकी एक खास बात मेम्ब्रेन के अंदर होता है, ये चीज़ हम बात करेंगे। क्या है, उनकी जो मेम्ब्रेन रहेगा वो बीच बीच में इस तरीके से फोल्डेड है, है ना। मान लीजिए ये उनकी मतलब कि आउटर सेल वॉल हो गया और प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन इस तरीके से फोल्डेड है बीच बीच में, उसको हम बोलते हैं मेजोजोम्स, ठीक है ना, मेजोजोम्स हम बोलते हैं। फोल्डेड प्लाज्मा मेम्ब्रेन के नाम होता है मेजोजोम्स। और मेजोजोम्स की बहुत सारे फंक्शंस है, क्योंकि ये तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स है और उनकी कोई भी सेल, माइटोकॉन्ड्रिया जैसे कोई भी सेल ऑर्गेनल्स नहीं होता है, तो रेस्पिरेशन कैसे करेगा? जो भी रेस्पिरेटरी एंजाइम्स है वही मेजोजोम्स के अंदर पाए जाते हैं।
Plasma membrane.
रेप्लिकेशन में, प्रोटीन सिंथेसिस में, बॉडी की जितने वाइटल प्रोसेस है वही मेजोजोम्स उसको हेल्प करता है, ठीक है। अच्छा, तो स्पेशल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर जिसको हम मेजोजोम्स कहते हैं, एंड ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन जब सेल डिवीजन के टाइम पे हेल्प करेगा, है ना। तो और ये मेजोजोम्स आपको vesicles, tubules and lamellae form में देखने को भी मिलेगा। यानी कि मान लीजिए मेजोजोम्स ऐसे फोल्डेड हो गया, है ना, हम उसको लामिली कहेंगे। इस तरीके से पाउच जैसे बन गया, वेसिकल्स कहेंगे, है ना। ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है, उनके ऊपर डिपेंड करेगा।
नेक्स्ट हम देखेंगे उनकी सेल एनवेलप है ना, फ्लैजेला, यानी कि वही प्लाज्मा मेम्ब्रेन के से एक्सटेंशंस होते हुए उनको फिर आपको फिम्ब्री, पिली एंड फिम्ब्री देखने को मिलेगा, है ना। ऐसे हेयर लाइक स्ट्रक्चर आप जो देख रहे हो ये होता है सिलिया, है ना, सिलिया होता है, सिलिया। और जो लंबे लंबे स्ट्रक्चर होता है ये होता है फ्लैजेला, ठीक है। और एक होता है सिलिया, फ्लैजेला और एक फिम्ब्री भी पाया जाता है। या देखिए ये उनकी जेनेटिक मटेरियल हो गया, ये प्लाज्मिड है, है ना। अच्छा, फ्लैजेला के बारे में बात करेंगे। फ्लैजेला जो होता है उनका तीन पार्ट रहेगा। मान लीजिए ये सेल है, है ना, वो ऊपर जो दिखाई दे रहा है वो फिलामेंटस स्ट्रक्चर हो गया, और ये जो बीच में है ये हुक हो गया, और अंदर जो डूबा होके सेल वाल के साथ रहा है उसको हम बोलेंगे बासल बॉडी, ठीक है ना, बासल बॉडी बोलेंगे। तो ये फ्लैजेलिन प्रोटीन से बना हुआ है और उनकी मेन फंक्शंस रहेगा कि मूवमेंट में वो हेल्प करता है, ठीक है। उसके बाद पीली एंड फिमरी के बारे में देखेंगे। पीली एंड फिमरी जो होता है उनकी पीली जो रहेगा वो किस में हेल्प करता है ना, कॉन्जुगेशन ट्यूब बनाने के लिए, जिससे जैसे कि ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया एक है, ये एक बैक्टीरिया है वहाँ पर, है ना, पिल्ली है, और दूसरा बैक्टीरिया है इसके अंदर भी पिली रहेगा। आपस में ये पिल्ली क्या करेंगे, ये जुड़ जाएंगे, ठीक है ना, इस तरीके से ये कॉन्जुगेशन ट्यूब बनाएगा। इस बैक्टीरिया के जो भी जेनेटिक मटेरियल रहा है वो इस तरीके से इस बैक्टीरिया को ट्रांसफर हो जाएगा। तो पीली जो हो जाए वो कॉन्जुगेशन ट्यूब बनाने में हेल्प करेगा। एंड फिम्ब्री क्या करता है, फिम्ब्री हेल्प इन अटैचमेंट। याद रखिए फिम्ब्री जो होता है अटैचमेंट, कोई भी सब्सटेंसेस के साथ चिपक के रहने के लिए फिम्ब्री हेल्प करता है, फ्लैजेला लोकोमोशन में हेल्प करेगा, एंड पीली जो होता है कंजुगेशन ट्यूब बनाने के हेल्प करेगा, ठीक है। सेल और नेक्स्ट बात करेंगे एक सेल ऑर्गेनेल्स है जिसका नाम है राइबोसोम। राइबोसोम्स जो होता है ये seventy S type of ribosome आपको prokaryotic सेल्स के अंदर देखने को मिलेगा। राइबोसोम एक ऐसा सेल ऑर्गेनेल्स है जो prokaryotic में भी पाया जाता है एंड eukaryotic में भी पाया जाता है। फिर you prokaryotic में जो होता है वो सेवेंटी एस राइबोसोम होता है, याद रखिए। देखिए सेवेंटी एस राइबोसोम्स जो है, यानी कि एक एस का मतलब कि सेडबर्ग यूनिट, एक साइंटिस्ट थे सेडबर्ग जिन्होंने राइबोसोम्स की मतलब कि खोज किए थे। राइबोसोम जो होता है उनकी आप स्ट्रक्चर जो देखोगे एक लार्जर सब यूनिट रहेगा, एक स्मॉलर सब यूनिट रहेगा। लार्जर सब यूनिट जो होता है उनका वेट फिफ्टी एस होता है और स्मॉलर सब यूनिट थर्टी एस। आप बोलोगे फिफ्टी और थर्टी कैसे सेवेंटी हो गया, है ना, Biology में कुछ भी हो सकता है, है ना। क्या होता है ना, यदि ये जो दोनों सेगमेंट है, यानी कि जो लार्जर सेगमेंट एंड जो स्मॉलर सेगमेंट जो रहा है वो sedimented to each other. Sedimented to each other का मतलब है कि जैसे बालू है यानी कि सैंड है, पानी के अंदर जितने भी आप घुलाइए तो वो मिक्स नहीं होगा, लेकिन चीनी डालिए, है ना, शुगर डालिए, वो मिक्स हो जाएगा। तो इसी तरीके से ये सेडिमेंटेड पार्टिकल होता है, एक दूसरे से मिक्स नहीं होंगे। इंडिविजुअली आप लार्जर सब यूनिट्स को ले लोगे वो तो आपको फिफ्टी एस उनकी वेट दिखाएगा, और इंडिविजुअली स्मॉलर सब यूनिट्स के लोगे वो थर्टी एस दिखाएगा। लेकिन जब आप क्या करोगे, दोनों को मिला के सेंट्रीफ्यूज मशीन में इतना रोटेट करोगे तो मिक्स हो जाएंगे और उनकी जो मतलब कि आएगा वो आएगा सेवेंटी एस, वो दोनों के मिक्स होने के बाद, है ना।
तो बेसिकली राइबोसोम्स जो फंक्शंस रहता है वो प्रोटीन सिंथेसिस में राइबोसोम हेल्प करता है। मान लीजिए ये राइबोसोम्स है, इस तरीके से एमआरएनए उसमें रहेगा and that will forms the protein, है ना, प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है। देखिए एक क्या होता है ना, prokaryotic सेल्स के अंदर एक ही एमआरएनए के अंदर ढेर सारे राइबोसोम ऐसे अटैच होकर रहते हैं, उस वाला फॉर्म को हम बोलते हैं पॉलीजोम्स। होता क्या है, ये तो यूकैरियोट मतलब कि प्रोकैरियोट है, सारे चीजें यानी कि यहाँ पर डीएनए रहा है, डीएनए से जब आरएनए बन रहा होगा इमीडिएटली क्या होता है ना, राइबोसोम आके जुड़ जाएंगे, है ना, तो उसको हम बोलते हैं पॉलीजोम फॉर्म। अच्छा, उसके अलावा prokaryotic में आपको इंक्लूजन बॉडी मिलेंगे, यानी कि कुछ रिजर्व मटेरियल है ना। मान लीजिए स्टार्च, कभी-कभी वो स्टार्च को ऐसे रिजर्व कर, प्रिजर्व करके रखते हैं। मान लीजिए कोई एडवर्स कंडीशन आ गया उससे वो यूज कर लेंगे, है ना। न, मतलब कि इंक्लूजन बॉडी है वो एक प्रोटीन के लेयर से घिरा हुआ है, इसमें भी कोई आपको प्लाज्मा मेम्ब्रेन देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट हम बात नेक्स्ट देखिए प्लाज्मिड के बारे में। प्लाज्मिड क्या होता है? Plasmid is a extra chromosomal self replicating unit होता है। देखिए उसको हम बोलते हैं एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल। एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल का मतलब समझिए, मान लीजिए ये बैक्टीरिया हो गया, ये उनके न्यूक्लियर यानी कि जेनेटिक आरएनए है, मतलब कि जो है ना वो उनको क्रोमोसोमल डीएनए है, ये बैक्टीरिया क्रोमोसोमल डीएनए है बैक्टीरिया का। डीएनए का खास बात क्या है, ये उनकी एग्जैक्ट कॉपी बना सकता है, यानी कि रेप्लिकेशन कर सकता है। हम क्या करेंगे, हम प्लाज्मिड जो होता है ये बैक्टीरिया को जिंदा रखने के लिए ज़रूरी नहीं है, फिर भी वो प्रेजेंट होता है और उनके पास ये कैपेसिटी है कि उनकी भी रेप्लिकेशन कर सके। तो बैक्टीरिया, यदि बैक्टीरिया बॉडी से आप जेनोमिक डीएनए को निकाल दोगे बैक्टीरिया का डेथ हो जाएगा, लेकिन जब आप प्लाज्मिड को निकालोगे बैक्टीरिया का डेथ नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, तो ये उनको कुछ एक्स्ट्रा कैरेक्टरिस्टिक्स प्रोवाइड करता है, ना कि उनकी जिंदा रहने के लिए कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स, है ना। तो इसलिए हम बोलते हैं एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल सेल्फ रेप्लिकेटिंग, ये अपने आप खुद का कॉपी भी बना सकता है, है ना, सेल्फ रेप्लिकेटिंग यूनिट होता है, ठीक है। अच्छा, सो प्लाज्मिड ये हो गया प्लाज्मिड के बारे में। ब-, कुछ प्लाज्मिड होते हैं बैक्टीरिया को एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे। एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस का मतलब है कि देखिए जैसे आपको कभी सर्दी जुकाम हुआ, आज आपने एजिथ्रोमाइसिन वगैरह ऐसे कुछ हम ले लेते हैं, क्या एंटीबायोटिक्स ले लेते हैं, अपने आप से भी कोई बहुत सारे वो यूज कर रहे होंगे, है ना। तो बेसिकली हम क्या करते हैं, वो बैक्टीरिया को मतलब कि किल करने के लिए हम यूज करते हैं। मान लीजिए कोई ऐसा बैक्टीरिया है, उनके पास कुछ एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन डेवलप हो गया उनकी प्लाज्मिड के अंदर, वही एंटीबायोटिक प्रेजेंस में उनका डेथ नहीं होगा, ठीक है। तो उसको हम बोलते हैं एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन। कुछ प्लाज्मिड होता है प्लांट्स, मतलब कि बैक्टीरिया के अंदर कुछ प्लाज्मिड है जो प्लांट के अंदर ट्यूमर पैदा कर सकता है, टीडीएनए, ठीक है ना, इस तरीके से प्लाज्मिड होता है।
तो ये था आपकी पूरा का पूरा बैक्टीरिया का, मतलब कि जब भी आपको आइदर क्वेश्चंस में क्या पूछेगा, prokaryotic cells के बारे में लिखिए, नहीं तो प्रोकैरियोट एंड eukaryotic cells के बीच में डिफरेंस लिखिए, या तो प्रोकैरियोट या eukaryotic cells के बारे में देखेंगे, है ना। तो नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे eukaryotic cells के बारे में। तो अब हम देखेंगे कुछ डिफरेंसेस prokaryotic and eukaryotic के होता है। काइटिन होता है फंजाई में, याद रखिए, लेकिन prokaryotic में जो होता है वो म्यूकोपेप्टाइड्स होता है, जैसे पेप्टिडोग्लाइकन लेयर हो गया, म्यूरिन नाम नाग मैं आपको बता रही थी। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन prokaryotic में एब्सेंट होता है, वहां पर प्रेजेंट होता है। न्यूक्लियस बोलेंगे तो एब्सेंट है, यहाँ पर प्रेजेंट है, ठीक है। अच्छा, फिर देखेंगे आ, हिस्टोन प्रोटीन, जो डीएनए होता है, है ना, जो डीएनए है याद रखिए prokaryotic डीएनए के अंदर क्या होगा, prokaryotic की जो डीएनए होता है ये मतलब कि उनके अंदर कोई हिस्टोन प्रोटीन आपको देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि छोटा सा डीएनए है वैसे एज इट इज पड़ा रहता है, लेकिन हमारे केस में क्या है, इतने लंबे डीएनए है तो उसको ऐसे रैपिंग करके हिस्टोन प्रोटीन के अंदर रैपिंग करके हमने रखा है, है ना, हिस्टोन प्रोटीन के अंदर। तो इसलिए Uh, there is no histone protein found in the prokaryotes but histone protein present in the eukaryotic DNA, है ना। क्रोमोसोम सिंगल एक ही क्रोमोसोम आपको रहेगा। हमारे केस में जैसे डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स के लिए वो वेरी करेगा, हमारे केस में 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम है, है ना। मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेल एकदम एब्सेंट होता है, मैंने आपको बताई है ना, यहाँ पर membrane bound cell organelles present होता है। वैक्यूल्स, है ना, वैक्यूल्स जो है इंक्लूजन बॉडी प्रेजेंट होता है, कोई वैक्यूल्स आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन eukaryotic में वैक्यूल्स होता है। प्लांट में तो 90% एरिया ऐसे वैक्यूल से भरा हुआ है। फ्लैजेला यहाँ पर प्रेजेंट होता है लेकिन सिंगल रहेगा और उनकी जो अरेंजमेंट होता है थोड़ा मतलब फ्लैजेलेंट प्रोटीन से बना हुआ है, लेकिन eukaryotic में जो फ्लैजेला होता है वो वहाँ पर नाइन प्लस टू अरेंजमेंट रहेगा। नाइन प्लस टू का मतलब है कि दो बीच में रहेगा, ऐसे साइड में नाइन रहेंगे, और साइकिल के स्पोक जैसे होता है ऐसे वो सेंटर के साथ जुड़े होते हैं, ठीक है। One two three four five six seven eight nine, है ना। अच्छा, तो ये होता है नाइन प्लस टू अरेंजमेंट। तो bacteria, blue green algae, mycoplasma, ये सारे आपका prokaryotic के एग्जाम्पल हो गए, ये आपकी eukaryotic के एग्जाम्पल हो गए, ठीक। ये था आपके difference between prokaryote and eukaryotic के बारे में। नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे details about the eukaryotic cells. I hope आपकी भी आज की वीडियो आपको पसंद में आ रहा होगा, समझ में आ रहा होगा। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आपकी दोस्त के साथ भी शेयर कीजिए, है ना। और बाकी कौन सी टॉपिक पढ़ाना है कमेंट में बताइए।